Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हो आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे, अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे। हम सब भी मज़े में हैं। और ये जो वीडियो है ये थर्सडे मैंने शुरू की थी और ये फ्राइडे तक चली है। तो बच्चों के स्कूल जाने के बाद बस थोड़ा सा घर को टाइडी अप कर रही हूँ मैं, क्योंकि झाड़ू पोछा मैं नहीं करती हूँ। I have a help for that. बर्तन वगैरह तो मैं किचन जब करती हूँ सफाई तभी हो जाते हैं, और बस ये टाइडिंग अप का मेरा एक काम रहता है। तो तो आज मैंने थोड़ा डिफरेंट तरीके से बिस्तर लगाया है। I know कि ये जो पिलोज़ वगैरह हैं ये परफेक्ट प्रॉपर वाले नहीं हैं, बट मैं थोड़ा सा ट्राई कर रही थी कि चलो ऐसा करके देखते हैं, अच्छा लग रहा था, ब्लू कोऑर्डिनेशन में आ गया। एंड मैं प्लान कर रही हूँ कि uh, जो बेड रहता है ना उस पर अलग तरह के शॉर्ट पिलोज़ एंड ऑब्लॉन्ग वाले लगाए जाते हैं, तो वो सब मैं थोड़े अब शायद ख़रीदूँगी प्रॉब्ली नए घर के हिसाब से। सोफ़ा की भी थोड़ी सी आज मैंने सेटिंग चेंज कर दी है। और उसके बाद मेरा काम सारा ही हो चुका है फिनिश, डिश वॉशर लगा दिया है और मैं जा रही हूँ शावर लेने।
और बस थोड़ी देर पहले मैंने लिया है shower. Kindly ignore my blurred speech, मेरे मुंह के यहाँ कॉर्नर पे ये कुछ हो गया है जिसकी वजह से थोड़ा सा मेरा <laughs> मुंह खुलने में प्रॉब्लम होती है और इसकी वजह से स्पीच भी ब्लर्ड हो जाती है। मैंने अभी थोड़ी देर पहले शावर लिया है, थोड़ा स्किन केयर किया है। अच्छा, स्किन केयर से मुझे याद आ रहा है, आपने कभी नोटिस किया है कि मार्केट में कितने सारे प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं for your face concerns? Face skin concern से मेरा मतलब है जो हमारे फेस पे acne, dry skin, dull skin वाले जो कंसर्न्स होते हैं ना, उसके लिए तो there are plenty of products available in the market, but what about body skin care? बहुत ही लिमिटेड प्रोडक्ट्स अवेलेबल है मार्केट में जो आपकी बॉडी स्किन कंसर्न को टारगेट करते हैं। और बॉडी स्किन की देखभाल करने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं The Derma Co's body wash and their all new body soaps. These are formulated with nourishing ingredients that gently cleanse the skin without drying. It has pentavitin जो हाइड्रेशन बूस्ट करता है and locks moisture for up to twenty-four hours. And there are two variants for different body concerns. This is one percent salicylic body wash and salicylic acid soap for body acne, and this is one percent vitamin C body wash and kojic acid soap for even tone and bright skin. और ये है one percent salicylic acid daily exfoliating body wash जिसे आप डेली यूज़ कर सकते हो। Just apply, massage and rinse off with water. इसका हीरो इंग्रेडिएंट है salicylic acid that exfoliates dead skin cells, removes acne causing bacteria and deeply cleanse the skin without drying. And it's a completely sulfate free formula. But जब भी आप आपकी स्किन पे कोई नया स्किन केयर प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हैं, always do a patch test. Also, whenever you are using a product that is based on active ingredients, don't forget to apply a broad spectrum sunscreen. और मुझे पर्सनली बॉडी वॉश पसंद आते हैं, बट बहुत सारे लोग बॉडी वॉश से ज़्यादा सोप प्रेफर करते हैं।
तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं The Derma Co salicylic acid plus charcoal daily syndet soap. और ये पूरा रेंज फ्रेग्रेंस फ्री है एंड डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है। अगर आप इन प्रोडक्ट्स में इंटरेस्टेड हैं तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं मेरा coupon code which is Neelam twenty twenty two. इसका इस्तेमाल करके आपको मिलेगा फ्लैट ट्वेंटी परसेंट का discount when you place your order through the Derma Co dot com. And The Derma Co links every order to a child that they help to educate along with Bhumi, and they have pledged to educate ten thousand plus students every year. और आप The Derma Co products खरीद सकते हैं फ्रॉम नाइका, अमेज़न और फ्लिपकार्ट से भी, but without my discount code.
ये सीधे रात के वक्त आपसे मिल रही हूँ मैं। दिन में बहुत सारा छोटा मोटा छोटा मोटा काम लगा रहा जो कि मैंने कुछ भी रिकॉर्ड नहीं किया। और पहले जब खुशी को साइकिलिंग कराते थे शर्मा जी तो उसके पैर पूरे नहीं आते थे, वो नहीं सीख पाती थी। बट अभी वो प्लान कर रहे हैं कि खुशी को साइकिल सिखा दिया जाए एंड उन्होंने जो स्कूटी लिया है वो अभी वो सानवी को सिखाने का प्लान कर रहे हैं।
Come on Khushi, come on.
ये हमारी तरफ ही आ रही है।
मुझे टक्कर मत मार देना।
और रात में खाना वाना खा के हम लोग चले गए थे नीचे, थोड़ा बहुत घूम घाम के आए, बच्चों ने साइकिलिंग किया। और उसके बाद सीधे अभी नेक्स्ट मॉर्निंग सिंपल सा मैंने खाना बनाया था, तो उसमें रेसिपी देने जैसा कुछ था नहीं, इसलिए मैंने कुछ रिकॉर्ड किया नहीं। और आजकल सुबह कितनी खूबसूरत होती है ना, एकदम ग्रीन ग्रीन इतना बढ़ गया है बारिश की वजह से, बहुत प्यारा लगता है। मुझे पर्सनली मानसून नहीं पसंद because वही जो होम मेकर वाली दिक्कतें होती हैं, कपड़े नहीं सूखते, सीलन ये वो, उस वजह से नहीं पसंद। बट ऐसे नेचर तो अमेजिंग हो जाती है घूमने के लिए, इतना मज़ेदार लगता है ना ये मौसम, गर्मी नहीं लगती, एकदम ठंडा ठंडा, और हर तरफ इतनी ज़्यादा ग्रीनरी हो जाती है, बहुत अच्छा है घूमने के हिसाब से मानसून। मैं सीधे अभी बच्चों का टिफ़िन बनाने की तैयारी कर रही हूँ। रात को ये चने मैं भिगो कर ही सोई थी, तो ये धो लिए हैं मैंने अच्छी तरह और इसको सीटी लगा देंगे। थोड़ा सा बस नमक ऐड कर रही हूँ मैं इसमें और पानी, कोई भी मसाला नहीं ऐड करूँगी। ये मैं बच्चों को आज लंच बॉक्स में देने वाली हूँ, एक सिंपल सी क्विक सी प्रेप इसकी करेंगे। तो ये जो चने हैं ये सीटी लग जाएंगे, तब तक जो बाकी तैयारियाँ हैं, आज जो उनका लंच बॉक्स का मेन डब्बा है उसमें क्या देने वाली हूँ मैं उसकी तैयारी कर रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे सूजी ले लिया है हाफ कप, सिर्फ बच्चों के लिए बन रहा है ये, शर्मा जी और मैं नहीं खाने वाले हैं ये। जो चने बनेंगे वही हमारे breakfast के लिए हो जाएगा। तो जितना सूजी था इसका आधा मैंने ले लिया है दही, या बस इतना दही ले लीजिए कि आप दही के अंदर सूजी को कोट करें तो भले ही थिक पर एक अच्छा सा मिक्स बन जाए।
you know खिली खिली सी सूजी ना रहे, तो इतना दही आप डाल दीजिए। और उसके बाद इसको डाइल्यूट करने के हिसाब से ऐड कर दीजिए पानी। एकदम रनी रनी सा मिक्सचर ना बनाएं, हालांकि सूजी जो है वो बहुत सारा पानी एब्जॉर्ब कर लेती है, बट स्टिल इसे ज़रा थिक ही रखें अभी के लिए, आगे ज़रूरत लगेगी उस हिसाब से पानी हम मिला लेंगे। बहुत ही बढ़िया तरह से इसका एक गाढ़ा सा मिक्सचर बना लीजिए और रख दीजिए इसको रेस्ट होने के लिए एटलीस्ट फिफ्टीन मिनट्स के लिए। बच्चों के टिफ़िन में आज मैं दे रही हूँ vegetable Appe. ये बहुत ही जल्दी से बन जाती है रेसिपी, उस हिसाब से भी टिफ़िन के लिए एकदम ही अप्रोप्रिएट है। बट बच्चे ना बहुत चाव से इसे खाते हैं, छोटे छोटे होते हैं, उठा के खाना, दूसरे फ्रेंड्स के साथ शेयर करना is so easy. And in fact potluck parties जैसे रहते हैं ना बच्चों के स्कूल में, तो उसमें डेफिनेटली आप अप्पे ट्राई कर सकते हो, उन्हें बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, खाने में भी बहुत ही कन्वीनियंट रहता है। तो मैं अप्पे में उनकी पसंद की सब्जियां ऐड कर रही हूँ। वैसे तो अप्पे में ना प्याज बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है, बट सानवी खुशी you know नहीं खाते उतना चाव से प्याज। खुशी तो फिर भी खा लेती है, बट शानू देखती है तो वो निकालने लगेगी, तो ऐसी चीज़ें मैं नहीं देती उसे जो उसका लंच ब्रेक का टाइम you know waste हो जाए, वो उसमें पिकिंग में ही लगी रहे। तो मैंने बारीक बारीक कैरेट्स काट लिए हैं, ये अच्छी लगती हैं अप्पे में, कुक होके थोड़ी स्वीट हो जाती हैं, बच्चों को अच्छी लगती हैं। एंड then एक छोटा सा या वन फोर्थ जैसा कैप्सिकम है ये, तो ये भी मैं बारीक काट लूँगी। इसमें हरी मिर्चें भी अच्छी लगती हैं, बट बच्चों के लिए बना रही हूँ, सिर्फ उन्हीं के लिए बना रही हूँ, तो इसलिए मैं हरी मिर्ची नहीं ऐड कर रही हूँ। बट जब मैं सबके लिए बनाती हूँ ना breakfast में, जब बच्चे घर पे होते हैं यूजुअली संडेज़ को या छुट्टी की सुबह में, तब मैं फिर प्याज भी हरी मिर्ची भी सब डालती हूँ, क्योंकि तब उनको समझाने के लिए, डांटने के लिए सामने मैं हूँ, तो वो खा लेते हैं, क्योंकि सभी चीज़ें खाना आना चाहिए बच्चों को। बट स्कूल में नहीं हूँ तो वो डेफिनेटली या तो शेयर करने में सारा का सारा टिफ़िन खाली कर देंगे या बचा कर ले आएंगे, and I don't want that. तो मैंने यहाँ पे मिक्सचर में ऐड कर दिया है कटे हुए कैरेट्स, कैप्सिकम। उनको कॉर्न बहुत ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं यहाँ पे बॉइल्ड स्वीट कॉर्न ऐड कर रही हूँ। ऐड किया है मैंने थोड़ा नमक भी यहाँ पे। बाकी जो भी चीज़ें आपके बच्चों को पसंद आती है, मटर वगैरह, वो आप यहाँ ऐड कर सकते हो। ज़रूरत लगे तब आप इस स्टेज पे एक दो चम्मच पानी मिलाइए और एक अच्छा सा बैटर बना लीजिए, जस्ट लाइक इडली। और मैं यहाँ पर ऐड कर रही हूँ इसमें थोड़ा सा हींग भी। हींग से भी एक तो टेस्ट अच्छा सा इन्हांस हो जाता है, दूसरा ये अच्छे डाइजेस्टिबल भी हो जाते हैं। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसके बाद फिर इसके अंदर मैं डाल रही हूँ कुकिंग सोडा, बेकिंग सोडा जो रहता है थोड़ा सा वो, आप चाहें तो इनो फ्रूट सॉल्ट भी डाल सकते हो। और ये तो मैंने सूजी से बनाया है, एकदम ही इंस्टेंट वाला। आपके पास इडली का जो बैटर रहता है ना, जिसे फर्मेंट किया जाता है, वो है तो डायरेक्टली आप उससे भी बना सकते हो, फिर आपको कुछ भी उसमें मिलाने की ज़रूरत नहीं है, एज इन ये इनो बेकिंग सोडा वगैरह।
और अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। सोडा या इनो जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हो एकदम लास्ट में डालें। पैन मेरा गर्म हो चुका था, इसके बाद ही मैंने बैटर के अंदर सोडा डाला है। पैन की हर कैविटी के अंदर थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिए, थोड़ा सा राई डाल देंगे। बारीक काट के करी पत्ता भी आप ऐड कर सकते हो, बट अगेन वही बच्चों की पिकिंग वाली जो प्रॉब्लम होती है इसलिए मैंने नहीं ऐड किया। इनफैक्ट बारीक काट के करी पत्ता अंदर बैटर में भी आप डाल सकते हो, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। इसके बाद हर कैविटी में लगभग एक एक चम्मच जैसा बैटर पोर कर दीजिए और फिर इसको हर तरफ से लगभग तीन मिनट लगते हैं, बट it also depend कि आपके जो अप्पे पैन है इसकी कैविटीज़ अगर बड़ी हैं तो थोड़ा और वक्त लग सकता है। ढक्कन लगा के रफली थ्री मिनट मीडियम फ्लेम पे दोनों तरफ से मैंने सेक लिया है और ढक्कन खोल के वापस मैंने फ्लेम स्लो किया है और इनको अभी अपसाइड डाउन फ्लिप कर देंगे। ऑल्सो ये ऊपर वाली साइड में भी ना आप वापस से ऑयल लगा सकते हो। अभी oil, no oil, less oil, more oil is completely your choice. बस अब पे इस तरह से बढ़िया बढ़िया दोनों तरफ से सेक लीजिए। ये है ना गर्मा गर्म breakfast में बहुत अच्छे लगते हैं, ऊपर से एकदम क्रिस्पी और अंदर से एकदम ही सॉफ्ट, बट लंच बॉक्स में भी अच्छे लगते हैं। है ना। ये जो अप्पे पैन है ना, इसमें सेंटर से ज़्यादा हीट लगती है, तो सेंटर वाले अप्पे ज़्यादा ज़्यादा जल्दी कुक होते हैं, ज़्यादा ज़्यादा जल्दी वो कलर ले लेते हैं। तो आप जो साइड वाले अप्पे हैं वो बीच में डाल दें और सेंटर वाले अप्पों को साइड में डाल दें। इस तरह से थोड़ा सा यूनिफॉर्म सारे जो अप्पे हैं इनको आप कुक कर लीजिए। और एक बैच हो गया है रेडी। अभी जो सेकंड बैच है उसके लिए मैं कुछ भी अलग से वापस से ऑयल या राई नहीं डाल रही हूँ। इसको ऐसे ही अभी अच्छी तरह जो अप्पे पैन है वो ग्रीज़ हो चुका है, तो इसको नो ऑयल टाइप्स में बना रही हूँ। तो चॉइस कम्प्लीटली आपकी, आप जैसा चाहें वैसा बना सकते हो। मैं हमेशा ही कहती हूँ, फिर कह रही हूँ कि घर में खाना बनाने की ब्यूटी यही है कि अपने खाने को अपने हिसाब से हम थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं। अब सारे के सारे हो चुके हैं सिक करके तैयार। गैस कर दिया है मैंने ऑलरेडी बंद। बच्चों का टिफ़िन पैक करने की तैयारी शुरू करते हैं। फ्रूट बॉक्स में जा रहा है आज फिर से एप्पल। आजकल वैसे भी थोड़े कम ही फ्रूट मिलते हैं और उसमें से भी बच्चे कितने खा लें वो भी एक चीज़ है। जैसे आजकल है ना यहाँ पर जो खजूर रहती है ना, फ्रेश खजूर, खारेक भी बोलते हैं उसे, वो बहुत अच्छी मिल रही है, येलो वाली भी रेड वाली भी, बट सानवी खुशी दोनों ही उसे नहीं खाते। वो मुझे और शर्मा जी को बहुत पसंद आती है, बस इसी वजह से वो मैं उन्हें टिफ़िन में नहीं दे सकती। चलिए फ्रूट बॉक्स तो हो गया है रेडी। अभी जो चना मैंने बॉईल करे थे उसको छलनी में डाल करके उसका पानी निकाल दिया है। इसके बाद इसको एक अलग बर्तन में डाल के इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक, थोड़ा चाट मसाला और नींबू, और भी मसाले आप ऐड कर सकते हो। ये एकदम ही क्विक वर्जन है जो मेरे बच्चों को पसंद आ जाता है। और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए। इसमें वैसे तो प्याज, खीरा, टमाटर वगैरह डाल करके ये बहुत अच्छा लगता है, बट मैं लंच बॉक्स में दे रही हूँ इसलिए कच्चा कच्चा कुछ भी ऐड नहीं करूँगी। नमक है ना तो सारी चीज़ें पानी छोड़ देंगी।
बच्चों के टिफ़िन में चना दे दिया है मैंने एकदम ऐसे सिंपल ही, और अभी उनका जो मेन बॉक्स है उसमें अप्पे डाल देंगे। ये जो चना है ये थोड़ा एक्स्ट्रा ही बनाया था मैंने, तो जो बच गया है वो मेरा और शर्मा जी का breakfast हो जाएगा। हम जब खाएंगे इसको तब मैं उसमें थोड़ा टमाटर खीरा वगैरह ऐड कर दूँगी, breakfast में अच्छा लगता है ऐसे। और चना तो किसी ना किसी तरह चना छोले वगैरह बच्चों की डाइट में थोड़ा सा रखना ही चाहिए, अच्छे सोर्स ऑफ प्रोटीन होते हैं ये। तो उनका टिफ़िन बॉक्स हो चुका है तैयार, जल्दी से मैं लिड लगा दूँगी। अप्पे भी थोड़े से रूम टेम्परेचर आ गए थे तभी मैंने पैक किए हैं, और चना तो अभी तक काफ़ी ठंडा ही हो चुका था। और हो गया है डब्बा उनका रेडी। दूध उनको दे ही दिया था, तो शर्मा जी उनके पीछे लगे हुए हैं हर चीज़। जैसे मैं आपको बता ही रही थी पिछले व्लॉग में भी कि ये तो जो टिफ़िन पैक हो रहा है ये तो मैं कर रही हूँ, पीछे उनके पीछे लगे हुए हैं शर्मा जी की चलो जागो, बाथरूम में जाओ, वापस निकलो, दूसरे को भी जाना है, this and that, और दूध पी लो ठंडा हो जाएगा, ये कर लो वो कर लो, तो बराबर वो पीछे लगे रहते हैं। उनको ये सब करने में ना मज़ा भी आता है। सुबह सुबह बच्चों के साथ टाइम स्पेंड हो जाता है उनका लगभग एक घंटा जैसा। इसके बाद तो वो रात को कभी-कभी तो दस बजे आते हैं, नौ तो बज ही जाते हैं उन्हें, तो उतना उनको फिर टाइम नहीं मिलता बच्चों के साथ बातें करने का। तो this is the time जब वो उनसे थोड़ा सा बातें बातें कर लेते हैं, क्या चल रहा है, हाल चाल वगैरह पूछ लेते हैं। हाल चाल से मेरा मतलब है स्कूल में क्या चल रहा है वो वाले हाल चाल। और इनका डब्बा है ना मेरा, पता है मुझे ना बहुत ऐसा रहता है कि एकदम टाइम पे हो जाए चीज़, टाइम पे हो जाए, अगर नहीं होता तो मुझे थोड़ा ना टेंशन चढ़ जाती है। एंड लकीली मैं ऐसा टाइम मैनेज कर लेती हूँ, सुबह का ऐसा प्लानिंग हो जाती है मेरी कि उनकी बस आने से दस मिनट पहले मैं डब्बा जो है तैयार कर देती हूँ। और इसके बाद because it was Friday, Friday मेरा the most favourite day of the week होता है। इस दिन मैं ज़्यादा करके मूवी देखती हूँ दोपहर में अकेले, अपने नेल वगैरह ठीक कर लेती हूँ, यानी कि अपने साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड करना मुझे फ्राइडेज़ को पसंद है। और फ्राइडे को थोड़ा आप ग्रूम अप भी हो जाते हो ना, तो आने वाले वीकेंड के लिए रेडी हो जाते हो। इनकेस आप किसी के यहाँ जा रहे हो, कोई आ रहा है, या आप खुद ही कहीं बाहर घूमने जा रहे हैं, तो you are all ready for that. तो मैंने अपने नेल्स वगैरह थोड़े ठीक किए थे, अपने साथ ही थोड़ा टाइम स्पेंड किया था। और इसके बाद शर्मा जी बाहर से ही खाना खा कर आए थे, उनका बाहर मील था टीम के साथ। मेरा ऐसा कुछ खाना खाने का मन नहीं था, तो मैंने सोचा चलो बच्चों के लिए मैं fried rice कर देती हूँ। लंच में मैंने बनाए थे दाल चावल सानवी खुशी और मेरे लिए, तो थोड़े से चावल उसमें से बच गए थे जो मैंने फ्रिज में रख दिए थे, और वो चावल अच्छे ठंडे हो चुके हैं, तो fried rice के लिए ऐसे राइस एकदम ही परफेक्ट रहते हैं।
तो because सिर्फ उन दोनों के लिए बन रहा है डिनर, तो मैं egg fried rice बना रही हूँ। शर्मा जी ज़रा कम एग पसंद करते हैं, बहुत कम वो खाते हैं, कभी कभार ही, मैं तो बिल्कुल भी नहीं खाती हूँ। बट सानवी खुशी की डाइट में मैं थोड़ा कोशिश करती हूँ कि एग रहे, बढ़ते बच्चे हैं वो, तो इस हिसाब से मैंने यहाँ पे एग एकदम प्लेन, सिर्फ थोड़ा नमक और काली मिर्ची के साथ थोड़ा सा इसका स्क्रैम्बल एग बना लिया है। ये भी रखेंगे साइड में, और जो राइस है उसका fried rice करेंगे। इतना क्विक वाला रेसिपी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि जब बच्चे स्कूल से आते हैं तब भी आप उनके लिए फटाफट से ये बना सकते हो, क्योंकि बस आपके पास लेफ्ट ओवर राइस होना चाहिए, ये फटाफट बन जाते हैं। हाँ, पहले मैं यहाँ दिखा दूँ, अगले दिन है क्योंकि सैटरडे सैटरडे ज़्यादातर फन डेज़ होते हैं स्कूल में, तो मैं उनका एकदम ही इंटरेस्टिंग सा लंच बॉक्स बनाने के लिए प्रेप भी कर रही हूँ। तो इसलिए मैंने उस कढ़ाई में पानी गर्म हो जाने के बाद थोड़ा नमक ऐड करके नूडल्स बॉयल होने के लिए रख दिए हैं। और ये वाले कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा ऐड किया था ऑयल, थोड़ा सा फिर ऐड कर दिए हैं प्याज और थोड़े कैप्सिकम। अगेन सब्जियां जो आपके पास अवेलेबल हो, आपके बच्चों को पसंद हो, वो सभी यहाँ पर ऐड की जा सकती हैं। fried rice के अंदर बीन्स भी, कॉर्न भी, मटर भी डाल दी जाती है, एंड then cauliflower, cabbage, जो भी आपको पसंद आए, मशरूम्स वगैरह, वो सब्जियाँ आप यहाँ ऐड कर दीजिए। राइस ऐड किया है मैंने, और ये है एकदम ही ट्विस्ट, मैंने यहाँ पास्ता का जो मसाला आता है ना सैशे में, वो एक सैशे यहाँ ऐड कर दिया है। ना fried rice मसाला मैं ऐड कर रही हूँ, ना ही वो soya sauce and all that, वो सब सॉसेज ऐड कर रही हूँ। पास्ता वाला मसाला का एक पैकेट मैंने ऐड किया है, that makes it very quick. आप सुबह में फटाफट से ये वाला fried rice का रेसिपी बच्चों को दे सकते हैं। नूडल्स यहाँ ऑलमोस्ट तैयार हो गए हैं, आ, दो मिनट और मैं उसे देख लूँगी। और यहाँ पे जो राइस है वो भी तैयार हो चुके थे, अच्छी तरह टॉस एंड टर्न कर लिया है मैंने। और इसके बाद जो एग्स हैं बिल्कुल लास्ट में राइस के अंदर फोल्ड कर दीजिए, और ये एकदम इंस्टेंट वाला बहुत ही सुंदर, देखिए कितना लग रहा है, एकदम मार्केट वाला कलर आया है और टेस्टी भी बहुत लगता है। ट्राई दीजिएगा, ये एकदम you know थोड़ा सा हट के हमने जो बनाया है fried rice, जो फटाफट से बन जाता है, जो बच्चे जब स्कूल से आए तब भी आप उन्हें दे सकते हो, और सुबह में फटाफट से टिफ़िन में भी बनाया जा सकता है। नूडल्स बॉईल हो चुके थे तो मैंने इनको स्ट्रेन कर लिया है, ठंडे पानी में रन कर लिया है, और इसके बाद इनके ऊपर मैं थोड़ा सा ऑयल स्मीयर कर रही हूँ। ये मुझे अभी नहीं चाहिए, मैं इन्हें फ्रिज में स्टोर करूँगी, ये मुझे सुबह में चाहिए होंगे, इसलिए इनको ऑयल स्मीयर करके रखना बहुत ज़रूरी है। एक थाली में फैला देती हूँ जिससे ये ठंडे हो जाएं, इसके बाद मैं इन्हें स्टोर कर दूँगी।
और बस इसी के साथ आगे हम इस वीडियो के एंड पर। उम्मीद करती हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। वीडियो में कहीं भी कुछ भी आपको अच्छा लगा है तो please give this video a like. Channel अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, it motivates me. जल्दी मिलूंगी आपसे एक नए वीडियो के साथ। Till then all of you take really good care of yourself. Take care, bye bye, and please do leave a comment for me. I'll be waiting to see you all in the comment section.